हेलो जी सश्रीयकाल जी मैं आपकी दोस्ट जैजी एकबर फिर सर लेके हाजिरूं आपके लिए एक अमेजिन सी रेसिपी तो जी हां आज हम बनाने वाले होममेट गुलकंद तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो हमने यहां पर लिए हैं देशी गुलाब की पत्तियां के लिए झाण पर नीचे रखके किसी टॉवल के उपर अच्छे से सुखा लिया है तो चलिए तयार करते हैं गुलकंद गुलकंद बनाने के लिए हमें इसे एक बड़े बरतन में डाल लेना है देखिए हमने सारी पत्तियों को अच्छे से साफ कर लिया और इसे एक बड़े बरतन में डाल लिया है और इसके साथ ही साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे चीनी तो आधा किलो पैटल्स में हमने 50 ग्राम चीनी ले ली है और इस चीनी को हम पैटल्स के साथ रब करेंगे तो चलिए देखते हैं हम कैसे इसे रब करना है तो हमें साथ साथ में लेनी है थोड़ी थोड़ी पैटल्स अपने हाथ में और साथ में लेनी है थोड़ी सी चीनी और दोनों हाथों में दबा के इन पैटल्स को हमें अच्छे से रप करना है तो इसी तरह आपको सारी पैटल्स को रप करके एक साथ बाइंड कर लेना है देखिए हमने इसी तरह सारी पैटल्स को रप करते गए हैं चीन तो हमें पकाना नहीं है, बिल्कुल भी कोई जरुवत नहीं है इसको पकाने की तो चलिए अब हम इसमें मिलाएंगे इसे किसी अच्छे से बॉटल में कांच की जिसको हमने गरम पाने से धूप की अच्छे से सुखा लिया है तो आप इसे किसी बॉटल में फिल कर सकते हैं और इसको फिल करने के बाद हमें बॉटल को तकरीबन आठ से दस दिन पंदरा दिन तक इसको धूप में रखना होगा औ यह मार्केट से कहीं जादा अच्छा गुलकंद है तो आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा और इसे जरूर बनाईएगा आपको खुछ से पता लगेगा कि यह कितनी बहतरीन चीज है मार्केट का गुलकंद ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है तो यह देखिए मैंने इसको अच्छे से बटल में फिल कर लिया है और आप यह बटल को मैं धूप में रखूंगी तकरीबन 15 दिन के लिए और हमारा गुलकंद बिल्कुल रेडी हो जाएगा तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी रखती है तो प्लीज मैंने चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें मैं आपको फिर से मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टाटा वाय वाय टेक कियर